2021 के करंट अफेयर डिस्कस करेंगे। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, प्रेस the bell icon. आज का फर्स्ट क्वेश्चन है कि कौन सा सिटी जो है जिसने जीता है green contest among the cities in India. India के बीच में किस सिटी ने ग्रीन कंटेस्ट जो है वह जीता है और वह उभरा है एक tree cities of the world के रूप में, ठीक है, जो कि इमर्ज हुआ है एक tree cities of the world के रूप में। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, जो हैदराबाद सिटी है उसने जीता है green contest among cities in India और emerged as one of the tree cities of the world, और एक tree cities of the world के रूप में जो है उभरा है। हैदराबाद जिसने ये अवार्ड जीता है, ये जो टाइटल है वह किसके द्वारा दिया गया है? वो दिया गया है अर्बॉट डे फाउंडेशन और फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। पांच मैट्रिक्स पर जो है वह इवेल्युएट किया गया था इस कंटेस्ट के लिए। <coughs> सॉरी, जैसे कि पहला है इस्टेब्लिश रिस्पॉन्सिबिलिटी, दूसरा है सेट ऑफ रूल्स, थर्ड है नो what you have, क्या जानिए जो आपके पास है, एलोकेट द रिसोर्सेज, जितनी भी रिसोर्सेज है उनको एलोकेट करवाना, और अपने अचीवमेंट्स को सेलिब्रेट करना, सेलिब्रेट द अचीवमेंट्स. ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट हम इसमें हम बात करेंगे कि हैदराबाद क्यों सेलेक्ट हुआ है, क्योंकि जो उसका कमिटमेंट था अर्बन फॉरेस्ट्री को लेकर, उसने वह उसी के लिए जो है उसे यह अवार्ड से नवाजा गया। उन्होंने ये कमिटमेंट किया था कि वह अर्बन फॉरेस्ट्री को ग्रो करेंगे, काफ़ी ज़्यादा बढ़ाएंगे और उसे मेंटेन करेंगे। अब इसी के साथ जो है वो हैदराबाद जो है बाकी की तेईस कंट्रीज़ की जो 120 सिटीज़ जो है, ठीक है, वर्ल्ड की जो सिटीज़ ऑफ the world के रूप में जानी जाती हैं, tree cities of the world के रूप में उभरी हुई हैं, उनमें एक इंडिया का हैदराबाद भी आ गया है। अगला क्वेश्चन है कि किस संगठन को संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम द्वारा एशिया पर्यावरण परिवर्तन पुरस्कार 2020 प्राप्त हुआ है? तो इसका सही आंसर है option B, wild life crime control bureau. Option B is the right answer कि जो wild life crime control bureau जो है, ठीक है, जिसने जीता है एशिया एनवायरमेंटल एनफोर्समेंट अवार्ड 2020। ये जो अवार्ड है वो किसके द्वारा दिया गया है वह याद रखना यूनाइटेड नेशन एनवायरमेंट प्रोग्राम के द्वारा। यहाँ पर ये इसी बारे में इंफॉर्मेशन दी गई है कि wild life crime control bureau ने जीता है एशिया एनवायरमेंटल एनफोर्समेंट अवार्ड 2020। तीन साल के अंदर जो है वह इस ऑर्गेनाइजेशन ने दो अवार्ड जीत लिए हैं। यहाँ पर बताया गया कि इससे पहले भी ये 2018 में जीता था। आइए इस ऑर्गेनाइजेशन के बारे में बात करते हैं। Wild life crime control bureau यह एक स्टैचुरी बॉडी है जो कि वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के तहत बनी थी। इसकी जो पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन जो है एजेंसी है वो है ministry of environment and forest. Mandate का काम क्या है, इसका काम क्या करती है, कंट्री में वाइल्ड लाइफ क्राइम को रोकने का काम करती है ये और उनको कम करने का। इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है, पांच इसके रीजनल ऑफिस हैं, दिल्ली, कोलकाता, मुंबई, चेन्नई और Jabalpur. Wild life crime control bureau, ठीक है, इन्होंने डेवलप किया था एक online wild life crime database management system, जहां पर जो इंडिया के अंदर जो वाइल्ड लाइफ से रिलेटेड जो एनिमल्स, फौना और फ्लोरा से रिलेटेड जितने भी क्राइम्स होते हैं उन सभी को जो है यहाँ पर जो है वह डालने के लिए कि कहाँ पे एक आइडेंटिटी करने के लिए कि कहाँ पे कितना क्राइम हो रहा है उस उस हिसाब से वहाँ पर काम करना, ठीक है। इस तरह से इन्होंने पूरा एक digital online wild life crime database management जो है वह डेवलप किया। इन्होंने कई सारे जो है मतलब इनके द्वारा कई सारे ऑपरेशन चलाए गए हैं और सक्सेसफुल भी हुए, जैसे कि operation save Kurma, thunderbird, wild net, Lesconil Verbil, thunderstorm Lesconil second. इनका मतलब मेन मकसद यही था कि जैसे जो एलिफेंट होते हैं, ठीक है, उनकी जो दांतों के लिए, ठीक है, जो व्यापार होता है उसको रोकना, राइनो के हॉर्न्स के लिए जो, ठीक है, क्राइम्स होते हैं वाइल्ड लाइफ क्राइम्स, उनको रोकना, जो टाइगर लेपर्ड उनकी स्किन और बोन्स के लिए जो सीजर होते हैं, ठीक है, मतलब उनको जो आ, उनका जो क्राइम करा जाता है, ठीक है, सीज किए जाते हैं जो एनिमल्स, उन सभी को रोकना। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मोबाइल ऐप स्नैकपीडिया किस राज्य द्वारा शुरू किया गया है? तो इसका सही आंसर है Kerala. Option C is the right answer. ये एक ऐप है, ठीक है, जो टीम है साइंटिस्ट, डॉक्टर और फोटोग्राफर्स की केरला में, उनके द्वारा जो है वो एक एप्लीकेशन बनाई गई है, मोबाइल एप्लीकेशन, जिसका नाम है स्नैकपीडिया। ये क्या करेगी, जितनी भी इंफॉर्मेशन है, ठीक है, जो रिलीवेंट इन्फॉर्मेशन होगी, जो सांप होते हैं, स्नैक्स जो होते हैं उनसे रिलेटेड, और ये मदद करेगी पब्लिक को और डॉक्टर्स को, ठीक है, जो स्नैक बाइट, जब जब स्नैक जो काट जाता है उसके ट्रीटमेंट में मदद करेगी पब्लिक और डॉक्टर्स को ये ऐप। इसका मेन ऐप यही है, जो मेन जो इस ऐप का जो मेन काम है वो ये है कि पब्लिक आइडेंटिफाई स्नेक्स को हेल्प करना, मतलब लोगों को बताना कि यहाँ पे स्नैक्स हो सकते हैं, ठीक है, प्रॉपर ट्रीटमेंट देना, बताना कि ऐसे सिचुएशन में इस तरह से डील करिए, ठीक है। कई बार जो र्यूमर्स होती हैं स्नेक्स के बारे में उनको भी ख़त्म करना, ठीक है, स्नेक्स को भी प्रोटेक्ट करना और स्नेक बाइट विक्टिम को भी जो है वह बचाना। अगला क्वेश्चन है, माँ समलेश्वरी तीर्थ के विकास के लिए किस राज्य ने 200 करोड़ रुपए के पैकेज की घोषणा की है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, उड़ीसा। जो उड़ीसा राज्य जो है उसने अनाउंस किया एक पैकेज 200 करोड़ का, जिसमें वह डेवलप करेगी माँ समलेश्वरी मंदिर को। यहाँ पे आप देख सकते हैं, ठीक है, काफ़ी भव्य मंदिर है ये। स्टेट गवर्नमेंट जो है उड़ीसा की, ठीक है, उनके द्वारा लॉन्च किया जा रहा है एक डेवलपमेंट वर्क, जो प्रोजेक्ट का नाम है वो है समालाई, ठीक है। इसका फुल फॉर्म क्या है, Samaleswari temple area management and local economy initiative. ये क्या करेगी? ये ऑफर करेगी जो भी दिव्य भव्य जो एक्सपीरियंस है, ठीक है, और टूरिस्ट और जो डिवोटीज़ होते हैं, जो भक्त होते हैं, ठीक है, उन सभी के लिए एक तरह से यहाँ पे मेन जो है वह काम किया जाएगा, ठीक है। इस टेम्पल पर इसे और भी ज़्यादा ब्यूटिफिकेशन किया जाएगा और ज़्यादा सुंदर बनाया जाएगा और टूरिज्म को भी बढ़ावा दिया जाएगा। अगला क्वेश्चन है, प्राइम मिनिस्टर ने महाबाहु ब्रह्मपुत्र की पहल किस राज्य में शुरू की है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी असम। असम राज्य में लॉन्च किया गया है Mahabahu Brahmaputra initiative. Prime minister Narendra Modi ने लॉन्च किया है महाबाहु महाबाहु ब्रह्मपुत्र इनिशिएटिव और आधारशिला भी रखी है एक ब्रिज की जो परफॉर्म करेगा, ठीक है, मतलब मतलब उन्होंने एक्चुअली आधारशिला रखी तो जो पूरी आधारशिला में जो भूमि पूजन किया जाता है उसका वीडियो कॉन्फ्रेंस के द्वारा जो है वह प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने अटेंड किया। महाबाहु ब्रह्मपुत्र को लॉन्च करने का मेन जो एम है, जो मकसद है, वो ये है कि कनेक्टिविटी जो है ईस्टर्न स्टेट्स की उसको इम्प्रूव करना। यहाँ पर रोपैक्स वेसल ऑपरेशंस भी चलाए जाएंगे, नेमाती से लेकर मजूली आइलैंड, नॉर्थ गुवाहाटी से साउथ गुवाहाटी को कनेक्ट करना और डुबरी से लेकर हत सिंघी मारी तक कनेक्ट करना। इसी के साथ जो है वह inland water transport terminal Jogi Gopa का भी आधारशिला रखा गया है। मतलब यहाँ पर बात की जा रही है कि इनलैंड वाटर ट्रांसपोर्ट टर्मिनल की आधारशिला रखी है। लॉन्च जो किया है महाबाहु ब्रह्मपुत्र, ठीक है, ये जो प्रोजेक्ट है इसका मेन एम क्या है कि इम्प्रूव करना कनेक्टिविटी ईस्टर्न स्टेट में, जो हमारे पूर्वी राज्य हैं उनमें कनेक्टिविटी को क्या करना, इम्प्रूव करना। अगला क्वेश्चन है, किस संगठन ने anti tank guided missile system Helina और ध्रुवस्त्र विकसित किया है? तो ये किसके द्वारा जो है ये anti tank guided missile system, क्या नाम है इनका, हेलिना और ध्रुव ध्रुवस्त्र, ठीक है, ये किसके द्वारा बनाए गए हैं? ये डीआरडीओ के द्वारा बनाए गए हैं, याद रखना। Anti tank guided missile system Helina and Dhruvastra, ठीक है, ये आ, हेलिना जो है वो आर्मी के लिए है और जो ध्रुवास्त्र जो है वह एयरफोर्स के लिए है। और इनको जो है वह अभी हाल ही में इनको कैरिड आउट किया गया है, इनको दागा गया है एडवांस्ड लाइट हेलीकॉप्टर प्लेटफॉर्म से डेजर्ट रेंजेस में, ठीक है, जो रेगिस्तान है वहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नागरिक उड्डयन मंत्रालय ने कितने जिलों में कृषि मंत्रालय को दूरस्थ रूप से पायलट विमान प्रणाली के उपयोग के लिए सशर्त छूट दी है? यहाँ पर बात की जा रही है कि कितने डिस्ट्रिक्ट में मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन ने एक कंडीशनल एक्सेप्शन जो छूट दी जाती है वो दी है। क्यों दी है? ताकि रिमोटेडली पायलटेड एयरक्राफ्ट सिस्टम कि वह एयरक्राफ्ट सिस्टम को जो है वह यूज़ कर सकती है एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री। तो कितने कितने जो डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पर एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री जो है वह रिमोटेडली पायलटेड एयरक्राफ्ट सिस्टम को यूज़ कर सकती है, वो है सौ डिस्ट्रिक्ट में। ठीक है, लेकिन एक बात याद रखना, मतलब यहाँ पे जो परमिशन जो ग्रांट की गई है इसमें कुछ कंडीशंस भी हैं। ठीक है, कुछ कंडीशन के साथ छूट दी गई है कि सौ डिस्ट्रिक्ट के अंदर जो है एग्रीकल्चर जो मिनिस्ट्री है वो अपने जो ड्रोन्स जो होते हैं, ठीक है, उनको डेप्लॉय कर सकती है और जो डेटा होगा, ठीक है, पंचायत लेवल पर जो यील्ड से रिलेटेड जो भी डेटा होगा वो ड्रोन की मदद से प्राप्त किया जा सकता है। और ये काम किया जा रहा है प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के तहत। मतलब ये पता करना किसका कितना लैंड है, किसकी कौन सी लैंड है, इन सब के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन पता करना। और ये जो जो छूट दी जा रही है जो ड्रॉन ड्रोन डेवलपमेंट डेप्लॉयमेंट, ठीक है, लिए वह वैलिड होगी एक साल के लिए, जिस दिन से जो है वह इशू करवाया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसने 2019-20 के लिए लोकपाल योजनाओं की वार्षिक रिपोर्ट जारी की है? यहाँ पर बात की जा रही है ऑम्बुड्समैन की, ठीक है। अगर कोई भी, ठीक है, दिक्कत होती है, कोई भी प्रॉब्लम्स होती है किसी भी कस्टमर को बैंक से रिलेटेड या नॉन बैंक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट से रिलेटेड इंस्टीट्यूशंस जो होते हैं, जैसे कि मुथूट फाइनेंस हो गया, इनसे रिलेटेड, या फिर कोई भी कॉमर्शियल बैंक, कोऑपरेटिव बैंक्स हो गई, या फिर जितने भी हमारे डिजिटल ट्रांजैक्शंस हो गए, ठीक है, इससे रिलेटेड अगर ये तीन तरह की जो है वह ऑम्बुड्समैन जो है वह प्रोवाइड करवाया जाता है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा। तो इसी से लेकर जो है वो एक रिपोर्ट रिलीज की गई है आरबीआई के द्वारा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Reserve Bank of India, Reserve Bank of India option D, ठीक है, जिनके द्वारा भी रिलीज किया गया एनुअल रिपोर्ट किसके ऊपर है? यह ऑम्बुड्समैन स्कीम है। इसमें क्या होगा, अगर कस्टमर को कोई भी शिकायत है तो वो जाके यहाँ पे जो है वह रजिस्टर करवा सकती है इस ऑम्बुड्समैन में जाकर, ठीक है। तो यहाँ पे बात की गई है इस रिपोर्ट के अंदर कि जो जो कस्टमर की जो प्रॉब्लम्स हैं, ठीक है, जो शिकायतें हैं वह 65% तक बढ़ गई हैं, लेकिन जो निपटारा भी किया गया है वह 92% तक जो प्रॉब्लम्स थी, ठीक है, उनका सॉल्यूशन भी दिया गया है, ठीक है। आरबीआई जो है उसके पास तीन तरह का ऑम्बुड्समैन है, ठीक है, मतलब कोई भी जो प्रॉब्लम्स जो है वह रजिस्टर करवा सकते हो। अगर बैंक से रिलेटेड कोई भी शिकायत होती है तो आप जो है वह रजिस्टर करवा सकते हो, ठीक है। तो ये Banking ऑम्बुड्समैन है। नॉन Banking फाइनेंशियल कंपनी से रिलेटेड भी अगर कोई भी शिकायत है तो वो रजिस्टर करवाई जा सकती है, और डिजिटल ट्रांजैक्शन से भी रिलेटेड। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य ने 2040 तक जलवायु लचीलापन और कम कार्बन उत्सर्जन प्राप्त करने के लिए यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? यहाँ पर बात की जा रही है कि किस स्टेट ने साइन किया एक pact United Nation Environment Programme के साथ। दोनों मिलकर काम करेंगे कि जो क्लाइमेट में रेजिलियंस लाना, लचीलापन लेके आना और कार्बन के जो एमिशन होता है, जो कार्बन का उत्सर्जन होता है, उसको कम करने के लिए काम करेंगे और 2040 तक जो है वह इस टारगेट को अचीव भी करना है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, बिहार।
ठीक है, बिहार और यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम जो है वो दोनों मिलकर 2040 तक, ठीक है, अचीव कर लेंगे क्लाइमेट रेजिलियंस और लो कार्बन एमिशन डेवलपमेंट। यहाँ पे बिहार के बारे में कुछ रिसेंटली इवेंट्स हुए हैं, जैसे कि जो जीआई टैग मिला हुआ है, दो प्रोडक्ट्स हैं बिहार के, शाही लीची और जरदालू मैंगो। सैंपल रजिस्ट्रेशन सिस्टम के अकॉर्डिंग जो है बिहार में हाईएस्ट फर्टिलिटी रेट है। इंडियन रेलवे ने पहली जो किसान रेल जो थी वह महाराष्ट्र से लेकर बिहार तक चलाई। चीफ मिनिस्टर जो है नीतीश कुमार, उन्होंने सातवीं बार जो है वह शपथ ली है। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने कई सारे प्रोजेक्ट जो है वो देश के नाम किए हैं बिहार के। नेक्स्ट ईयर बिहार ने आईआईटी दिल्ली के साथ मिलकर जो है वह एक प्लेटफॉर्म बनाया है, ठीक है, ताकि एयर क्वालिटी मैनेजमेंट से रिलेटेड होगा। घर तक फाइबर स्कीम चलाई गई है यहाँ पर, और यहाँ पर एक कोसी रेल महासेतु प्रोजेक्ट भी इनॉग्रेट किया गया है। यहाँ पे नेशनल पार्क जो है वो वाल्मीकि नेशनल पार्क है। यहाँ पे कई सारी सेंचुरीज हैं, जैसे कि भीमबंद पंत वन्य प्राणी सेंचुरी, कैमूर सेंचुरी, उदयपुर वन्य प्राणी sanctuary, Nagi Nakti dam bird sanctuary, Vikramshila Gangetic dolphin sanctuary, Kanwar झील बर्ड सेंचुरी। लोकेशन भी देख लेते हैं एक बार बिहार की। ये आप मैप में देख सकते हैं बिहार जिसकी कैपिटल जो है वो पटना है। बिहार अपना इंटरनेशनल बॉर्डर जो है वो नेपाल के साथ शेयर करता है, जबकि अगर वो स्टेट की बात करें तो यूपी के साथ छत यूपी के यूपी के साथ और झारखंड के साथ और वेस्ट बंगाल, ठीक है, ये तीन स्टेट्स हैं, यूपी, झारखंड और वेस्ट बंगाल, इनके साथ अपना बॉर्डर शेयर करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में तमिलसाई सौंदरराजन ने किस केंद्र शासित प्रदेश के लेफ्टिनेंट गवर्नर के रूप में शपथ ली है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी पुदुचेरी। ठीक है, अभी पुदुचेरी की जो नई जो गवर्नर बनी है, ठीक है, उनका नाम क्या है? तमिलसाई सौंदरराजन। पहले कौन थी? किरण बेदी, अब ये है, ठीक है, तमिलसाई सौंदरराजन जो है वह लेफ्टिनेंट गवर्नर बने हैं यूनियन टेरिटरी पुडुचेरी के। ठीक है, जिन्हें जो मद्रास हाईकोर्ट के जो चीफ जस्टिस हैं संजीव बनर्जी के द्वारा जो है इनको शपथ दिलाई गई है। अब यहाँ पे रिवीजन आंसर्स की बात करें तो फेला फागुन वसंत महोत्सव यह बांग्लादेश में जो है सेलिब्रेट किया जाता है। याद रखना है क्या नाम है, फेला फागुन बसंत महोत्सव। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो छावनी पोर्टल जो था वो किसके द्वारा लॉन्च किया गया था? वो डिफेंस, क्योंकि देखो छावनी, ठीक है, जो कैंटोनमेंट जो एरिया है वो डिफेंस मिनिस्ट्री के द्वारा लॉन्च किया गया है। यहाँ पर जो छावनी पोर्टल है जो कि जितने भी कंटोनमेंट बोर्ड के जो रेसिडेंट्स होंगे उनको सिविक सर्विस प्रोवाइड की जाएंगी ऑनलाइन, ठीक है, उनकी जो भी प्रॉब्लम्स होंगी उनका भी सॉल्यूशन प्रोवाइड करवाया जाएगा इस छावनी पोर्टल पर। नेक्स्ट जो है, जो वेस्ट बंगाल है उनके द्वारा लॉन्च की गई है माँ स्कीम, जो प्रोवाइड करेगी सब्सिडाइज्ड मील्स गरीबों को, ठीक है, सस्ते दाम पर जो है लोगों को खाना मुहैया करवाया जाएगा। टेक्नोग्राफिस जो है वो इनिशिएटिव है हाउसिंग मिनिस्ट्री का।
अगला है, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र नरेंद्र मोदी ने Arjun Arjun main battle tank M K first A Indian army को दिया है, हैंडओवर किया है। ये डेवलप किया गया था डीआरडीओ के द्वारा, ये बिल्कुल ठीक है। आप सभी के लिए क्वेश्चन है कि भारतीय नौसेना ईरान रूसी समुद्र सुरक्षा बेल्ट 2021 में शामिल हुई है। यहाँ पर बात की जा रही है कि ईरान और रशिया मैरीटाइम सिक्योरिटी बेल्ट 2021, ठीक है, ये एक एक्सरसाइज थी जो कि आ, आप बताएंगे कि किस ओशियन में जो है वह कंडक्ट हो रही है ये, ठीक है, और इसमें इंडियन नेवी ने जो है वह पार्टिसिपेट किया है। और आप सभी के लिए 19 फरवरी के रिवीजन क्वेश्चन है कि अभी हाल ही में किस इंस्टीट्यूट के द्वारा sustainable electric two wheeler PIMO develop किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडियन साइन लैंग्वेज डिक्शनरी के अंदर क्या दस हज़ार टर्म्स जो हैं, शब्द जो है वह इंक्लूडेड है। अगला क्वेश्चन है, केरला के चीफ मिनिस्टर जो है उनने जीता है Skoch chief minister of the year award. Next question है कि प्राइम मिनिस्टर ने अभी हाल ही में कावेरी बेसिन रिफाइनरी का जो आधारशिला रखी है वह क्या आंध्र प्रदेश में रखी है? आप इनके आंसर कमेंट बॉक्स में दीजिए। Thank you so much.